Okay friends, welcome to this lecture. GS3 का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक करने जा रहे हैं, इंक्लूसिव ग्रोथ। कल ही मैंने आपको लैंड रिफॉर्म की क्लास में बताया था what do I mean by an important topic. Important topic जब भी मैं कोई बोलूँगा तो it means that one question is appearing, okay, one question is appearing per paper, okay, हर पेपर में एक क्वेश्चन जरूर अपीयर हो रहा है, ठीक है। सो मल्टीपल एंगल से आपको देखना होगा। एक और दूसरी चीज मैंने क्या बताई थी, यूपीएससी जेनेरिक क्वेश्चंस नहीं पूछ रहा है, you have to dig deeper into each keyword. हर कीवर्ड में आपको डीप में जाके उसको समझना होगा ताकि आपके पास हर डायमेंशन, ओके, इंक्लूसिव ग्रोथ है तो उसमें चैलेंजेस क्या है, मेजर्स क्या क्या ले सकते हो, गवर्नमेंट ने अभी तक क्या किया है उसमें, फिर वो no what are what is the international experience, इन सबको आपको बेसिकली देखना होगा and then you will be able to answer today's UPSC question. This is no more 2010, 2004, 2005, 1999, उस टाइप के पेपर्स अब नहीं बन रहे हैं। UPSC has taken a very very dynamic approach. अब हम थोड़ा सा यहाँ देखते हैं, ओके, उसका डेफिनेशन क्या होता है, इंक्लूसिव ग्रोथ का डेफिनेशन क्या होगा। सो इंक्लूसिव मतलब सबको समझ में आ रहा है, इंक्लूजन, इंक्लूजन और एक्सक्लूजन का कंसेप्ट सभी को पता है। इंक्लूजन मतलब सभी को साथ लेके चलना। एक बहुत ही फेमस लाइन है सरकार की, सबका साथ सबका विकास। ओके, सबका साथ सबका विकास। For those who don't know Hindi, it means everyone together, okay, and everyone is, uh, you know is part of the development process. So सबका साथ सबका विकास जो स्लोगन है, it is the best possible definition for your inclusive growth. Inclusive growth का बेस्ट पॉसिबल डेफिनेशन कुछ हो सकता है, सो दैट इज दी सबका साथ सबका विकास स्लोगन। ओके, इसमें इंक्लूजन, इंक्लूसिव ग्रोथ का मतलब क्या होता है, inclusion of all communities in the developmental process, inclusion of all communities. अब इंडिया में अगर आप देखो तो कुछ रियलिटीज हैं, इंडिया में कुछ रियलिटीज हैं। What are those reality? One is caste system, okay, then what is the other reality? उसके साथ और क्या रियलिटी हो सकती है? एक तो कास्ट सिस्टम की रियलिटी हो सकती है, दूसरी रियलिटी हो सकती है रिच पुअर डिवाइड की। तो this actually signals towards having a class system in your country, okay. तीसरा चीज क्या हो सकता है? Urban rural divide, okay. So multiple divisions हैं हमारी कंट्री में। देन रीजनल डिवाइड, कोई स्टेट बहुत प्रॉस्पेरस है, कोई स्टेट बिल्कुल भी अच्छा नहीं कर रहा है, okay. Some states are doing very well like Gujarat, some states are not doing well at all like Bihar, okay. So regional divide, urban rural divide, rich poor divide, caste divide, okay, gender divide, not to forget gender divide, ये भी एक प्रॉब्लम है दोस्त, जेंडर डिवाइड भी एक प्रॉब्लम है, है ना। सो यहां पर अगर आप देखो तो डेफिनेशन में inclusive growth refers to an economic development model that aims to ensure the benefits of economic progress are equitably shared. अब यहां पर शेयरिंग ऑफ रिसोर्सेज का कंसेप्ट आ जाता है। आपके जो रिसोर्सेज हैं, आपकी कंट्री के रिसोर्सेज, उसमें मैं क्या बोलूंगा, जो टैक्स कलेक्शन होता है, and then what is the second step of tax collection, tax allocation. मतलब जो पैसा सरकार ने कलेक्ट किया उसको कैसे एलोकेशन यूज करके, उसको एलोकेट करके कैसे डेवलपमेंट करेगी, तो वहां पर इक्विटेबल, ओके। अब इक्विटेबल का मतलब ये नहीं होता है कि इक्वली सब में बटेगा। यहां पर एक बहुत बड़ा मिथ है कि इक्विटेबल मतलब होता है इक्वल, इक्विटेबली मतलब होता है taking into account, taking into account unique situation of people. लोगों के यूनिक सिचुएशन को आपको अकाउंट में लेना पड़ेगा। इसका मतलब अब big chunk has to go towards poor या पॉवर्टी अपलिफ्टमेंट, ओके, गरीबों के उत्थान के लिए, because some people need more support and help than others. Okay, कुछ लोग होते हैं जिनको दूसरे के मुकाबले ज्यादा हेल्प और सपोर्ट की जरूरत होती है। इक्विटेबल का मतलब ये नहीं है कि गरीबों में, अमीरों में, मिडिल क्लास में एक जैसा बंटवारा होगा, ये मतलब नहीं होता। इसका मतलब होता है you take into account whatever the unique situation is, कौन कितना गरीब है उसको आप लेके चल रहे हो, and then allocating, okay, some और the other, okay, some और the other, uh, you know funds. अब यहां पर एक चीज देखो, एक एग्जांपल देता हूं, उससे आपको समझ आ जाएगा। आप सारे अर्बन मिडिल क्लास हो, I am assuming that majority of you guys are urban middle class. तो आपके लिए क्या राशन शॉप की जरूरत है? राशन शॉप आपके काम आएगा? Ration shop, the answer is no. आप राशन शॉप नहीं जाते हो ना, आप कहाँ जाते हो? सुपर मार्केट, ओके, वहां से बासमती राइस खरीदते हो, शरबती गेहूं खरीदते हो। तो राशन शॉप आपके लिए नहीं है, लेकिन सरकार का मेजोरिटी पैसा कहाँ जा रहा है? राशन शॉप में। ओके, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना, 80 करोड़ जनता को राशन शॉप से सामान बिकवा रहा है सरकार। दूसरी चीज क्या होगी दोस्त, अगर good parks, walkable roads, okay, क्या ये आपके यूज की चीज है? Good parks, having okay very very good aesthetic parks and having a waterfall in between the parks and then you know having walkable roads, ये सारी चीज आपको जरूरत है आपकी, मतलब as a urban middle class? The answer is yes, आपको इसकी जरूरत है और आप चाहते भी हो, यू क्रेव फॉर दिस कि यार हमारे सिटी में भी ओके अच्छी अच्छी जगह हो जहाँ पर हम एंजॉय कर सकें, जहाँ पर हम घूम सकें, जहाँ पर हम वॉक कर सकें, जहाँ पर हम सोशलाइज कर सकें। But the thing is that when it when it comes to inclusive growth, you will have to factor in कि पहले पैसा कहाँ जाना है, पहले पैसा कहाँ जाना है। अगर what is the urgency, ration shop, ration shop setup करने में अर्जेंट है। इसीलिए इंडिया में अगर आप देखोगे तो when you go outside, Germany जाते हो तो वहाँ पर दिखता है यार इतने प्यारे वहाँ पर, अ, यू नो वाटरफॉल्स हैं, and you know in the middle of the city you have got these you know beautiful parks. Because Germany जो है, okay, countries like Germany, countries like Britain, उनको ज्यादा पैसा खर्चा नहीं करना होता है फॉर देयर पुअर। लेकिन इंडिया में एक रियलिटी है that if we want an inclusive growth, अगर हमें सबको साथ लेके चलना होगा तो we have to realise this fact that हमारी प्रायोरिटीज पहले होगी कि पुअर को अपलिफ्ट करें और उनको एक अर्बन मिडिल क्लास के लेवल तक लेके आए, और फिर वहाँ से the government can start spending on good quality roads and good quality parks and having waterfall in the middle of the city and having you know drinkable water from pipes. तो ये सारी जो चीजें हैं जो आप इटली वगैरह में देखते हो, ये actually they have you know gone through the stage जहाँ पर उनके यहाँ पर भी, ओके, उनके यहाँ पर भी एक टाइम गरीबी थी, बट नाउ दे टैकल्ड, और उसके बाद अपने गरीबों को एक क्वालिटी ऑफ लाइफ तक लेके आए, और उसके बाद now they are spending somewhere else. Okay, now they are spending somewhere else. So ये चीज आपको ध्यान रखनी होगी that first of all when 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 we are talking about inclusive growth, you have to stay in touch with reality. जो रियलिटी है, ग्राउंड रियलिटी, उसके हिसाब से आपको पैसा खर्चा करना है, ये चीज ध्यान में रखना, ठीक है। दूसरी चीज क्या है, ओके, ये जो बेसिकली, अ, इंक्लूसिव ग्रोथ है, ये सिर्फ रेट ऑफ ग्रोथ पे मैटर नहीं करता है। अगर मैं बोल दूँ कि यार 7.6% अभी क्वार्टर टू का, अभी हाल फिलहाल में 2023 के क्वार्टर टू का, अ, जीडीपी रिजल्ट्स आया है, सबने देखा? Did you guys go, uh, did you guys went through the news? 7.6%, it's a fantastic news. 7.6% पे हमने ग्रो किया है, बट क्या 7.6% का मतलब है कि गरीबी कम हो गई हमारी कंट्री में? हमारा पर कैपिटा इनकम जो 1900 डॉलर से 3 से 4 साल के अंदर 2600 डॉलर हो गया, क्या इसका मतलब यह है कि गरीबों का 500 से 600 डॉलर बढ़ गया है salary? The answer is no. Okay, the answer is no. तो इसका मतलब ये नहीं है रेट ऑफ ग्रोथ अगर अच्छा है तो वो अच्छी बात है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि आपके poorest of the poor have started to do well.
Okay, so you don't just look at the rate of growth, but also the quality and the distributional aspects. कि ये जो न्यू चंक ऐड हुआ है जीडीपी में, सपोज आप 4 से 5 ट्रिलियन डॉलर, यहाँ पर एक बहुत ध्यान से बात समझना आप, 4 से 5 ट्रिलियन हो गई हमारी इकोनॉमी, सपोज हम 5 ट्रिलियन हिट कर गए, लेकिन यहाँ पर जो मेजॉरिटी, uh, वेल्थ क्रिएशन है वो सिर्फ 100 टू 120 बिलियनियर्स के लिए हुआ। 100 टू 120 बिलियनियर्स का जो नेटवर्थ है वो 10 बिलियन से 100 बिलियन हो गया। That's why the, uh, total economy went from 4 to 5 trillion. Is that a good thing? That the answer is no. And that is something which has happened in COVID. That is something which happened in COVID. Companies like Google, companies like Microsoft, companies like Tesla, all of these, okay, all of these companies, they basically went from 100, 150 billion valuation to 2 trillion valuation. And naturally the US GDP grew. But हम क्या कह सकते हैं कि यूनाइटेड स्टेट्स की जो जीडीपी है उसका जो ग्रोथ है उसके वजह से यूनाइटेड स्टेट्स के पुअर को कोई फायदा हुआ? Elon Musk became the richest man in the world. Okay, Elon Musk, he became the richest man in the world. 600, 700 billion dollar का नेटवर्थ हो गया उसका. But is it, okay, is it, uh, you know, not 600, but 200, 250 billion dollar तक उसका नेटवर्थ चला गया था बीच में. So is it, you know, is it beneficial for the poor? Is Elon Musk sharing his wealth? The answer is no. उसी तरीके से अगर इंडियन कंटेक्स्ट में आपको मैं बात बताऊँ तो कोविड के समय we got a very big jump in our economic growth, लेकिन that was led by Reliance, that was led by Mister Adani, that was led by Tata. Okay, उनका वैल्यूएशन जंप हुआ, बट क्या उससे, ओके, जो गरीब थे उनका कुछ फायदा नहीं, गरीब को इन्फ्लेशन का सामना करना पड़ा, गरीब और गरीब होते चला गया, अमीर और अमीर होते चला गया। सो ये जो ग्रोथ की स्टोरी है, it is distorted, it is distorted. This is something that I told you in the previous classes as well. ये चीज मैंने आपको पहले भी बताया था कि आप लोगों को थोड़ा सा सावधान हो जाना है। ओके, 10 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी हम बनेंगे। There is no doubt that India is going to end up as the third largest economy having a 10 trillion dollar. इसका मतलब ये है कि over the next 10-15 years हमारे इकोनॉमी में 6 से 7 ट्रिलियन डॉलर एक्स्ट्रा ऐड होगा। But I in the same breath I told you that यहाँ पर आपके लिए बुरी खबर भी है, और वो बुरी खबर क्या है? Either you are going to end up as extremely rich having all the luxuries in the world, or you are going to struggle to sustain yourselves. आपके पेरेंट्स जो अभी, अभी जैसे आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, your parents are helping you, supporting you financially, और आपको एक सर्टेन लाइफस्टाइल दे रहे हैं, है ना, आपको सोचना नहीं पड़ता है, कभी मैकडोनल्ड्स गए, कभी मूवी देखनी है, ठीक है, कपड़े खरीदने, आपको नहीं सोचना पड़ता है। बट कल को जब हम, you know, we are going towards a world which is not at all inclusive, तो either you are going to be rich to a extent जहां पर आप अपने पेरेंट्स से दस गुना अच्छा क्वालिटी ऑफ लाइफ जी सकते हो। एट द सेम टाइम ऐसा भी हो सकता है कि आपका जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है it will be worse than what your parents were giving you. And all this is because of the non-inclusive nature of growth. And that's why this topic, inclusive growth, is so, so important, because yes, you are correct. In the present scenario, the middle class is getting hammered. Either the middle class is escaping to the upper or the upper middle or the upper class. Okay, it is, you know, going and becoming entrepreneurs. They are, you know, getting generational wealth, or the upper, the middle class is going into lower middle class and it is struggling. Okay, हो सकता है कि या तो आप अपने पेरेंट्स को लेके वर्ल्ड टूर कर रहे हो या आप राशन शॉप की लाइन में खड़े हो। There will be no in between if we continue down the path of what kind of, of what kind of growth we are seeing, especially post COVID. Post COVID जिस टाइप की ग्रोथ हमें देखने को मिली है, it is actually very sickening. आप अगर देखोगे तो जो ग्रोथ है, जितनी भी ग्रोथ आई है, it is getting reflected into the bank accounts of Mr. Bezos, Mr. Adani, Mr. Ambani, Mr. Gates. Okay, it is not getting reflected into your bank account. आज के डेट में एक, uh, you know, people who are, uh, in the third and fourth year, they are messaging me. Okay, they are messaging me third और फोर्थ ईयर में कि I want to prepare for UPSC because मेरा पुराना प्लान था to get a job. Okay, to get a job through placement, लेकिन प्लेसमेंट इतनी खराब है. And I cannot tell you how many messages I have entertained in both on Twitter and Telegram. People are saying that they have to prepare for UPSC because placement का सीन अच्छा नहीं चल रहा है. They are forced to take up the UPSC route. UPSC है क्या दोस्त? यूपीएससी है क्या? State supported salary. The state cannot support infinite people. हर साल स्टेट 900 बंदों को लेगा मैक्सिमम.
900 people को the state is going to take. If the billionaires are getting becoming trillionaires, the millionaires are becoming billionaires, and the common man, okay, who was happy with his 50, 60,000 salary, he is losing his job. So what kind of growth we have? It is a totally non-inclusive growth. Okay. Did you guys understand what, what, what is the, what is at stake here? Okay, इसको थोड़ा सा मुझे सीरियस बनाना पड़ा because inclusive growth जो है छुप जाता है। आप देखोगे GS 3 में तो inclusive growth is act, लोग समझते हैं कि भाई एक टॉपिक है, छोड़ देते हैं, लेकिन 10-15 मार्क्स मैटर करते हैं मेरे भाई। 10-15, ओके, 10-15 मार्क्स मैटर करते हैं। ओके, ये चीज आपको ध्यान देनी है। अब इसमें स्कोप की बात करते हैं, स्कोप कहाँ तक जाता है, तो it is extensive scope because you know, uh, her walk of life, आप अपने जो, uh, सोसाइटी है, पुअर हो गया, मिडिल क्लास हो गया, अपर मिडिल क्लास हो गया और you know rich, उन सबको लेके चल रहा है inclusive growth. Then it encompasses various dimensions such as income distribution, social equity, access to essential services and environmental sustainability. Okay, environmental sustainability को भी देख रहा है। It is a very new dimension which is added. Okay, ये जो है it's a twenty-first century, twenty-first century awakening. इसके पहले जब हम inclusive growth की बात करते थे तो हम generally we used to be stuck with poverty, hunger, okay, we used to be stuck with access to services, uh, access to government services. लेकिन अब हम सस्टेनेबिलिटी की भी बात कर रहे हैं। उसके पीछे रीजन मैं बताता हूं। एक केस स्टडी है बांग्लादेश का, and why environmental sustainability is very important. Bangladesh is cursed in a way. Bangladesh is cursed because southern part जो है अगर आप देखोगे तो it is made up of mangroves and it is, you know, it is very, uh, it, it is, it lies very low. और बांग्लादेश की प्रॉब्लम क्या है, अगर आप बांग्लादेश का suppose this is the Bangladesh, okay, ये बांग्लादेश का मैप है, इस टाइप का मैप होता है बांग्लादेश का। तो सदर्न पार्ट में ढाका के नीचे, ओके, ढाका के नीचे जितना भी एरिया है, this is actually vulnerable and it is said by 2050, latest by 2050, ये जो नीचे वाला एरिया है बांग्लादेश का, it is going to get submerged. और प्रॉब्लम यहाँ क्या है, that majority of the population of Bangladesh, it survives below this line. और बोले इसमें प्रॉब्लम क्या होगी कि Bangladesh, which is already a poor country, which is already a single item export country, Single item export country समझते हो? What is single item export? इसका मतलब बांग्लादेश की जो पूरी इकोनॉमी है वो एक आइटम के एक्सपोर्ट पे टिकी हुई है, एंड that is textiles या क्लोथ्स। ओके, तो ऊपर चले जाएँगे लोग, अगर आपका घर डूब जाएगा तो आप क्या करोगे? ऊपर नॉर्दर्न तरफ जाओगे जहाँ पर ओके थोड़ा सा माउंटेनस रीजन है और जो थोड़ा सा सेफ है। So this is going to actually impact. And यहाँ पर बांग्लादेश की जो सक्सेस स्टोरी है जिसके थ्रू बांग्लादेश ने मिलियंस ऑफ पीपल को पुवर्टी से निकाला है, that is going to get bust because people are going to lose their land, livelihood, and they are going to lose everything they have. उसके वजह से they are going to push back into absolute extreme poverty. अगर आपको मैं बोल दूँ कि तुम्हारे जो घर में रह रहे हो, जिस घर में आप रह रहे हो, जिस जॉब में आप काम कर रहे हो और जि, जिस लैंड पे आप टिल करते हो, वो सब मैं ले लेता हूँ और आपको जीरो से स्टार्ट करना है, तो क्या आपको एब्सोल्यूट पॉवर्टी में मैं देखूँगा कि नहीं? The answer is yes, I am going to see you in absolute poverty. Okay, इस चीज को आपको ध्यान देना है कि क्लाइमेट चेंज सिर्फ जुमला नहीं है। I gave you the example of Bangladesh कि how vulnerable, and I'll tell you how serious the problem is with the case study of Maldives. Maldives ने 2007-8 में ऑलरेडी इंडिया, श्रीलंका और कुछ और कंट्रीज के साथ बात करना स्टार्ट कर दिया था that in the next 50 years Maldives जो है वो क्या होगा, it is going under the sea. Okay, it is going under the sea, और उसके लिए मालदीवियन सिटीजन्स को दूसरे कंट्री में you know धीरे धीरे करके बसाने का प्लान है मालदीवियन गवर्नमेंट का। एंड जो वहाँ का प्रेसिडेंट है मोहम्मद नाशीद, मोहम्मद नाशीद एक्स प्रेसिडेंट जो है, he held a under water parliament session, under water parliament session to draw the attention of the world towards the plight of Maldives. तो ये सिर्फ ऐसे कहने के लिए नहीं है friends, environmental sustainability is environmental sustainability, climate change जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है। It's a very big problem when it comes to inclusive growth. I I hope everybody understood this. Okay, और ये जो इंक्लूसिव ग्रोथ है उस पर किसको हमें टारगेट करना है? मार्जिनलाइज्ड एंड डिसएडवांटेज्ड ग्रुप्स को। Okay, marginalised and disadvantage groups जो है उनको पहले टारगेट करना, ठीक है। You deserve the good parks as a urban middle class, आपको वॉकेबल रोड्स, पार्क्स आप डिजर्व करते हैं, गुड क्वालिटी एजुकेशन आप डिजर्व करते हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या है इंक्लूसिव ग्रोथ के साथ? That first priority will go to the marginalized and disadvantaged group. Okay, yes, Bombay and Calcutta, uh, the mangroves of Bengal, okay, Gujarat even, okay, ऐसा कहा जाता है। तो आपको पता है एक बात, लोथल सुना है आपने? लोथल, लोथल में, Lothal is a land locked area. Lothal जो है एक लैंड लॉक्ड रीजन में है। गुजरात का अगर मैं मैप बनाऊं, ऐसे ही ये मैप है गुजरात का, यहाँ पर लोथल है। लेकिन लोथल में पता है क्या है, वहाँ पर डॉक कस्टम, कस्टम डॉक्स है, मतलब डॉक्स, डॉकयार्ड है, आईवीसी साइट है, yes, Indus valley civilization site है। तो बता सकते हो इसका लॉजिक क्या है कि एक लैंड लॉक्ड एरिया में ये डॉक्स क्या कर रहे हैं, मतलब वहाँ पर अप्रेस्ड प्लेटफॉर्म है जहाँ पर इंडस वैली सिविलाइजेशन के कस्टम ऑफिसर्स बैठते थे। ओके, वहाँ पर सील्स मिले, कस्टम सील्स मिले। इसके पीछे का आंसर ये है कि Gujarat was an island. Gujarat जो था, it was earlier an island, then the sea level rose, sorry sea level declined, और गुजरात जो है वो मेनलैंड जो है इंडिया के साथ कनेक्ट हो गया। It is said that with the rise in sea level Gujarat फिर से एक आइलैंड बन सकता है। Okay, Gujarat can return to becoming an island. ये इशू है, this is an issue that you, you have to think about, okay, when you are talking, because you will dismiss. देखो अभी जैसे you know right wing left wing इसमें ही चला जाता है एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी वाली प्रॉब्लम्स, बट इसको अगर हम एड्रेस करेंगे, उसको हम सोचेंगे, उस पर, अ, बात करेंगे, तब हमें रियलाइज होगा that our own lives, our own livelihood and our own future is at stake. Okay, अब इंडियन कंटेक्स्ट में इसका सिग्निफिकेंस क्या है? First of all, eradicating poverty and reducing inequality. तो बिटवीन 2000 टू 2023, ओके, 2000 से लेके 20 साल में India has been successful in pulling approximately half a billion, okay, half a billion people out of absolute poverty. अब मैं यहाँ रिलेटिव पॉवर्टी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं रिलेटिव पॉवर्टी की तो बात ही नहीं कर रहा हूँ जो कि परसिस्ट कर रही है इंडिया में। I am talking about absolute poverty. Half a billion of our people, they have been pulled out of, okay, absolute poverty. Now we are struggling with a new problem, that is of access to resources and relative poverty. जहाँ पर, ओके, अब पहले पैमाना क्या था पॉवर्टी का कि खाना नहीं मिलता था, भूखे सोना पड़ता था। अब लोग, सारे लोग खाते हैं, everybody has access to food, okay, thanks to the green revolution, thanks to the, uh, you know targeted PDS system, thanks to the Pradhan Mantri Garib Kalyan Yojana. अब पैमाना जो है नापने का पॉवर्टी वो चेंज होगा धीरे धीरे। पहले खाना पीना, आज के डेट में एजुकेशन हेल्थ, फिर एजुकेशन हेल्थ सभी को मिलेगा। Then we are going to talk about access to material resources like mobile है। जैसे अमेरिका में क्या होता है, if you don't, if you can't afford a car, आप, आप, आप कार नहीं ले सकते हो, यू आर पुअर। ओके, जब अगर आप, आपके पास पैसे नहीं है कि आप कार खरीद सकते हो, कार क्यों एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है अमेरिकन सोसाइटी में? What is the reason? Because America का जो टाउन प्लानिंग है, अमेरिका का जो डिस्टेंस है, since it is a continent size country, America in itself is a continent size country, तो वो नेसेसिटी बन जाता है। आपको अगर ग्रोसरीज भी लेनी है तो आपको ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करने होते हैं, because there are residential zones and then there are business zones. आप जैसे हमारे, हमारे इंडिया में क्या होता है, नीचे में, ओके, आप घर से उतरते हो, नीचे में किराने की दुकान रहती है, आप उसको जानते हो, वो एक, you know, he has that register, और उस पर आप सामान लिखवा के और घर ले आते हो। पाँच मिनट भी नहीं लगता है सामान लाने में, घर ही पहुँचा देता है। जेप्टो, जेप्टो है, ब्लिंकिट है। This thing doesn't exist in America. Okay, America में क्या है, because the distance is so wide, तो वहाँ पर कार बिकम्स ए नेसेसिटी। तो कार जो है एक सिंबल हो जाता है पुअर्टी और रिचनेस का, कि आप अगर कार अफोर्ड कर सकते हो तो यू आर नॉट पुअर, लेकिन अगर कार अफोर्ड नहीं कर सकते हो, it means that you are suffering from relative poverty. ठीक है, देन इंडिया में obviously poverty has been a one of the mainstay of debate about, you know, debate surrounding inclusive growth, कि क्या हम अपने पुअर के लिए इनफ कर पा रहे हैं कि नहीं। Okay, then sustainable development, India जो है हमेशा से बढ़ चढ़ के हिस्सा लेता है। एसडीजी गोल है हमारा, नेशनली डिटरमाइंड कॉन्ट्रीब्यूशंस है अंडर दी पेरिस एग्रीमेंट। आप सभी को पता है Paris agreement, we all have studied उसमें। ओके, नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशंस है, उसके लिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट है। We have also you know goals related to carbon neutrality, we also have goals related to gender equality, because India जो है एक पैट्रियार्कल सिस्टम से, okay, has suffered with a patriarchal system for generations. उसके वजह से विमेन जो है they have suffered with a lot of issues like infanticide, okay, widow ostracization, और क्या हो सकता है, women, okay, lack of participation. So that is the problem. आप अगर देखोगे, एक बहुत अच्छा पैमाना है देखने का क्या आपकी कंट्री जेंडर इक्वल है कि नहीं। आप सुबह में मेट्रो में चले जाओ, when you know people are going to their work, अगर आप सुबह में जाओगे तो अमेरिका और जापान वगैरह जैसी कंट्रीज में, साउथ कोरिया जैसी कंट्रीज में जो आपको क्राउड मिलेगा मेट्रो में, जो अपने काम पे जा रहा है, दैट इज फिफ्टी फिफ्टी, पचास, उसमें अगर सौ आदमी है मेट्रो के अंदर तो पचास लेडीज होंगी, पचास आपके जेंट्स होंगे, ठीक है।
सुबह में अगर आप इंडिया में जाते हो, that this is something that I have also observed, अगर आप सुबह में जाते हो तो कॉलेज गोइंग गर्ल्स आपको मिल जाएँगी, okay, who are going to their college, but you will hardly find any ladies, okay, who are going to their work. बहुत कम। अगर एक पूरा कंपार्टमेंट है तो उसमें हो सकता है 100 में से 5-6 लेडीज होती हैं, okay, who are looking like professionals. So इसमें आ जाता है LFPR। What is LFPR? LF is labour force participation rate. Okay, labour force participation rate that is very less. Ladies का जो डब्बा होता है, अगर आप बोल रहे हो जो फर्स्ट डब्बा जनरली हर मेट्रो में लेडीज को दिया जाता है, उसमें भी बहुत कम रहता है, वहाँ पर सीट्स मिल जाती हैं, भीड़ होनी चाहिए ना। अगर मान लो लेडीज का कंसंट्रेशन वहाँ पर है तो उतनी भीड़ नहीं होती है। जनरली आप विमेन को देखोगे तो they are into forced into teaching jobs, easier jobs. अगर उनका एप्टीट्यूड होता है या उनका मन होता है, okay, to become a professional like lawyer, doctor, something like that, okay, इस टाइप का कुछ उनको बनना रहता है, but you know they are forced to become a maybe a pre primary, primary teacher. कोई बुराई नहीं है प्राइमरी टीचर बनने में। अब if somebody is you know passionate about pedagogy और, और education, they, they can become a teacher. But problem क्या है कि they are forced to compromise. They have this thing कि यार डॉक्टर बनना है, डॉक्टरी की पढ़ाई करनी है, लेकिन फिर क्या होता है, शादी हो जाती है अंदर, ओके ऑलराइट, ओके ठीक है। एलएफपीआर आपको पता है इंडिया का बहुत लो है, लेबर फोर्स जो फीमेल एलएफपीआर है that is very very less. और ऐसा कहा गया है कि अगर हम अपने फीमेल एलएफपीआर को इंक्रीज कर दें तो we can add up to a trillion dollars, we can add up to a trillion dollars in our, in our economy. अगर female participation rate, labour female participation rate 50% तक टच करा दें हम, और अभी तो बहुत कम है, 10 12 13% 14% यहीं पर होवर कर रहा है, उसको 50% तक ले आए, we can add another trillion. और ये कहा गया है कि ये जो विजन है सरकार का 5 ट्रिलियन डॉलर का बाई 2025, ओके, इसको आप तब तक नहीं कर सकते अचीव जब तक female LFPR doesn't increase. Okay, how can we achieve this goal? You know, it's a, it actually, uh, increases the scope of the today's discussion. This is something that we are going to study in GS1, uh, women and associated issues. Okay, उसमें हम लोग इसको, uh, uh, डिटेल में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है, उसको भी कवर करना है, इसी महीने कवर करना है, so don't worry about. Social harmony and political stability, it is also very important. आपको मैंने डिवाइड्स बताए थे, कौन-कौन से डिवाइड्स बताए थे? कास्ट डिवाइड है, okay, there are caste divides, there are rural urban divides, there are gender divides, there are class divides, okay, ये सारे रीजनल डिवाइड्स हैं, गुड।
भाई इंडिया में इतने सारे डिवाइड्स होते हैं, ओके, इंडिया में इतने सारे डिवाइड्स होते हैं, and one of the divide that is the caste divide, it is unique to the Indian context. बाकी के देशों में आपको सारे डिवाइड्स मिल जाएँगे, लेकिन इंडिया में caste divide and to a certain extent gender divide बहुत यूनिक सिचुएशन में मिलेगा। ओके, द थिंग इज कि इतने सारे डिवाइड होते हैं और अगर आप you know if you are a poor person and you feel that the state and the rich are conspiring against you and to keep you poor, so इससे क्या होता है? इससे क्या होता है? इससे सीथ डेवलप होता है, इससे एंगर डेवलप होता है, और then it leads to lack of social harmony. Can we add digital divide? बिल्कुल you can add digital divide, but actually that is a manifestation of the class divide. It is the manifestation of the class divide because digital divide होता क्यों है? Because of lack of literacy and lack of access to internet. किसके पास इंटरनेट नहीं पहुँचता है? जो डिवाइसेस हार्डवेयर नहीं खरीद सकता है और जो अपना सिम रिचार्ज नहीं करा सकता। It means it is a manifestation of the class divide, right? यहाँ पर अगर आप देखोगे, यहाँ पर अगर आप देखोगे, the problem is that you know we hear about these things कि देखो मर्सिडीज वाले की गलती नहीं है, ओके, उसको ऑटो वाले ने ठोका, लेकिन फिर भी मर्सिडीज वाले की पिटाई होगी, है ना। एंड पीपल से कि यार इंडिया में ना अमीर होना पाप है। विजय माल्या का डाउनफॉल एवरीबडी सेलिब्रेटेड, ओके, जब Vijay Mallya okay was doing well तो किसी ने कुछ नहीं बोला। विजय माल्या ने जब you know was doing well तो किसी ने कुछ नहीं बोला, बट विजय माल्या से गलती हुई तो एवरीबडी स्टार्टेड सेलिब्रेटिंग कि अरे चलो गया, इस, इसका तो डाउनफॉल हुआ। इसके पीछे का रीजन क्या है? Because majority of the people they think that they are being systematically oppressed by the state and the rich class for them to stay poor, and this develops into seethe and anger. Okay, this develops into seethe and anger. एक होता है एस्पिरेशनल होना, रिच पीपल को देख के एस्पिरेशन आता है कि यार मैं इसके तरह बनना चाहता हूं। Then you start, okay, start trying to become rich, and then you uh, see there are hurdles by the state. जो एक्सेस रिच को मिल रहा है स्टेट पैट्रोनेज का, वो एक्सेस आपको as a aspirational entrepreneur, as an aspirational businessman, as an aspirational salary man even, वो चीज आपको नहीं मिल रही है। तो social harmony and political stability कहाँ जाएगी? फिर आप किस टाइप के आदमी को वोट करोगे? एंटी रिच, मैं नाम नहीं लूँगा, but this is a phenomenon which is manifesting in Bihar. This is a phenomena which is manifesting in Bihar, जहाँ पर सोशलिस्ट पॉलिटिशियन को दबा के वोटिंग होती है। उसके पीछे का रीजन क्या है? This anger and this seethe कि भाई अपर कास्ट वालों ने, अपर क्लास वालों ने, है ना, अपर कास्ट वालों ने, अपर क्लास वालों ने मेरे साथ बुरा किया है।
इसीलिए मैं गरीब हूँ, मेरी गलती के वजह से नहीं, because of some conspiracy, इसीलिए I am going to vote people who are going to punish this upper class and upper caste people, है ना? So it can lead to destabilization, political destabilization, and then you get, okay, uh, concepts like 85% reservation, जिसकी जितनी जनसंख्या उसका उतना हक। ऑलराइट, क्या ये 10 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी, एस्पिरेशनल इकोनॉमी को शोभा देता है इस टाइप की बात करने क्या, जिसका, जिसकी जितनी जनसंख्या उसका उतना हक? क्या ये बंदर बाट चल रहा है क्या, है? या कोई गाय है उससे दूध निकल रहा है और उस, उसमें मारपीट हो रहा है? What is happening? And that's why inclusive growth is necessary. That's why inclusive growth is necessary. Why? Because it can lead to social harmony and political stability. ठीक है, it boosts human development. It boosts human development. Uh, absolutely necessary. Okay, it is absolutely necessary. I'll tell you something. Uh, I actually went to this meditation camp and there I met two people, two kinds of people. एक दोनों थे ब्रिटेन से. ओके, ब्रिटेन से थे. उसमें से एक बंदा पता है क्या करता था? He is a laborer. वो मेजन का काम करता था, मेजनरी का, मतलब वो ब्रिक लेइंग का काम करता था। और जो दूसरा बंदा था वो बस चलाता था। And they had come to India to meditate. और उसमें से जो बस का काम, बस चलाता था, ओके, जो टूर बस होता है उसको चलाता था, एंड ही सेड कि मेरे पास प्राइवेट पायलट लाइसेंस है। एंड दैट गाय, uh, जो मेजन का काम करता था, ब्रिक लेइंग का काम करता था, I actually had a 30 minutes conversation with him on endocrinology, कैसे टेस्टोस्टेरोन बूस्ट कर सकते हैं, because you know he was very much into calisthenics and you know he had problems with low testosterone. तो उसने एरोमेटाइजेशन इन सब का कंसेप्ट उसको रटा हुआ था, and he actually explained me in simple terms. आप बताओ इंडिया के मेजन और बस ड्राइवर के साथ, मेजन और बस ड्राइवर के साथ आप इस टाइप की बातें कर सकते हो? Can you think that a bus driver in India will have a private pilot license and flies up, flies a plane, okay, during this time, okay, during his off time? नहीं, the answer is no. हमारा जो human development है, it is abysmally low. Okay, it is abysmally low. ठीक है, and then economic resilience also is promoted because आपका जो consumer inclusive growth से ध्यान देना, what I'm going to tell you, it's a very important economic concept. Inclusive growth का मतलब पता है क्या होता है? Inclusive growth in the strictest economic terms that I can talk to you guys, inclusive growth का मतलब होता है widening of consumer base, and nothing could be better for a country, okay, which has this capitalist model, which has this consumerist model, to widen its consumer base.
आप जितने लोगों को एम्पावर करोगे उतने कंज्यूमर्स खड़े करोगे, उतना आपका मार्केट है वो वाइडन होगा। And I can not tell you how important this is from both economic and geopolitical perspective. आपको मैं केस स्टडी बताना चाहता हूँ यहाँ पर चाइना का, and how China literally dictates the European business environment. आपको एक बात बताता हूँ, चाइना ने क्या किया, INCLUSIVE GROWTH बिल्कुल किया है। चाइना में, uh, billions of people have been pushed out of poverty and middle class जो है चाइना का वो एक्चुअली बहुत ज्यादा बड़ा हो चुका है। और मिडिल क्लास जब बड़ा हुआ है तो it means that you have widened the consumer base. मैंने आपको एक डेटा दिया था that 800 billion dollars, okay, B billion with a B not M, billion dollar worth of German cars have been consumed by the Chinese. और इंडिया से इंडियन सिनेरियो में अगर मान लो 500 मिलियन का बिजनेस हो जाता है किसी भी कार कंपनी का तो उसको अच्छा साल माना जाता है। तो can you see the difference between Chinese consumer and Indian consumer? ये आपको एविडेंट है कि नहीं? अब यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बताने वाला हूँ, and this is going to, okay, basically this is going to change the perspective of how you see China and India. Chinese ने INCLUSIVE GROWTH करके एक आर्मी खड़ी कर दी कंज्यूमर्स की। INCLUSIVE GROWTH मतलब गरीब से गरीब बंदे तक इंडस्ट्रियलाइजेशन, मैन्युफैक्चरिंग के थ्रू उसने प्रॉस्पेरिटी पहुँचा दी। अब यहाँ पर देखो, जब आप बोलते हो कि why doesn't any Muslim country say anything to China on the Uyghur issue, Uyghur issue या शिनजियांग में कुछ भी कर रहा है China, okay, it is doing 10 times, 100 times worse things that the people are accusing us of doing in Kashmir. वो लिटरली मॉस्क को, अ, ये ईटिंग हाउस, रेस्टोरेंट्स में बदल रहा है, जितने भी कुरान से उनको बर्न कर रहा है, but no country is saying anything. उस पे एक आदमी था, उसका नाम है Mesut Ozil, he is a German footballer of Turkish descent, मतलब टर्किश डिसेंट का था एंड जर्मनी के लिए खेलता था। He was the highest earning player in England, England के क्लब था जिसका नाम था आर्सेनल, उसके लिए खेलता था। मेसुट ओजिल ने एक पोस्ट किया ऑन दी उइगर इशू।
और चाइनीज ने बोला कि आज से आर्सेनल टीम के कोई भी मैचेस हम चाइना में नहीं दिखाएँगे। इसका मतलब आर्सेनल टीम्स को बिलियंस ऑफ डॉलर्स का नुकसान होगा। आर्सेनल की टीम ने Mesut Ozil, who was their star player, who was its star player, Mesut Ozil को बैन कर दिया और मेसुट ओजिल का करियर खत्म हो गया। आज के डेट में मेसुट ओजिल को कोई नहीं जानता। So do you understand how inclusive growth is actually beneficial for your geopolitical power as well? आप बोलते हो कि चाइना की बात सब क्यों मान लेते हैं, चाइना की बात जर्मनी, जर्मन, एक बार चाइना बोलता है कि हम मर्सिडीज की गाड़ी और बीएमडब्ल्यू नहीं खरीदेंगे, अब हम, uh, you know we are going to buy other cars. Germany का प्रेसिडेंट मिमियाते हुए चला जाता है, माफी माँगता है। जर्मनी की फॉरेन मिनिस्टर को सैक कर देता है। चाइना को एंटागोनाइज नहीं करना, because of inclusive growth they have raised an army of consumers and those Chinese consumers, they are dictating the geopolitical realities of the world. Okay, yes, ठीक है। Is the concept clear? Is the concept clear guys? India के साथ यही प्रॉब्लम है that if we do not focus on inclusive growth, हमारा कंज्यूमर बेस रिस्ट्रिक्टेड रहेगा। फिर हम किसी भी कंट्री के साथ, ओके, किसी भी कंट्री के साथ जियोपॉलिटिकल डिक्टेशन देने के लायक नहीं बचेंगे। अगर मुकेश अंबानी और, अ, अडानी और you know Tata Birla को आप टेन टाइम्स रिचर करके अपने आप को टेन टाइम्स पुअर कर ले रहे हो, तो क्या मुकेश अंबानी खरीदेगा एडिडास के जूते और नाइकी के जूते? क्या मुकेश अंबानी खरीद पाएगा एक लाख car? The answer is no. You have to raise inclusive growth is absolutely essential for having geopolitical heft. If you don't have geopolitical heft, you are finished. India में, इंडिया के पास ना लेवरेज के लिए कुछ नहीं है। We are energy poor country. Russia के पास पॉपुलेशन नहीं है लेकिन ऑयल है। सऊदी के पास कुछ नहीं है, बर, बंजर पूरा सऊदी अरेबिया है, but it has oil. UAE के पास क्या है? ऑयल है। इंडिया के पास क्या है? इंडिया के पास उसका एक ही साधन है, and that is its people. अगर लोग हमारे एसेट में क्रिएट नहीं होंगे, we are an energy poor country, तो हमारे बहुत दिक्कत होने वाली है हमारे को। In the coming fifty sixty years we are going to decline. Okay, ठीक है, हमारे पास लेवरेज है and that leverage is that our consumers are there. लेकिन इंडियन कंज्यूमर्स को अगर आप इंक्लूसिव ग्रोथ नहीं कर रहे हो और Indian consumers are getting one, one side of consumers are getting rich and the other side are getting poor, तो क्या फ्यूचर में सस्टेन कर पाओगे? The answer is no. तो इक्विटेबली हमें आगे जाना होगा, गरीब को भी इतने पैसे पे हमें लाना होगा that he can purchase okay good products, he can become a good consumer, and that is basic of economics. मुझे स्पिरिचुअल साइड नहीं देखना है कि क्या you know कंज्यूम करने में क्या हमें अच्छा रहेगा, स्पिरिचुअली हम बैंकरप्ट हो जाएंगे, I don't care. Spirit that is another thing, debate for another time. लेकिन अगर जो रियलिज्म में देखो, रियल पॉलिटिक में देखो, जो आप आज के डेट में देखो, तो actually we need people to consume to be relevant on the global stage. नहीं तो नॉर्थ कोरिया और हम में फर्क क्या है? नॉर्थ कोरिया के लोग भी कंज्यूम नहीं करते। Consumption is a good thing, speaking strictly from an economics point of view. I don't want to hear the spiritual side of things because we are very low on the Maslow hierarchy. मैंने आपको Maslow hierarchy बताया था ना, तो हमारे बेसिक नीड्स अभी पूरे नहीं हुए हैं। How can we think about spiritual thing? Leave the spiritual things to the Israelis and to the Germans who come and you know go to Kasol and, uh, you know ashrams. उनके लिए छोड़ दो, हमारे लिए है कि how we can become good consumers. And I'm saying this with the unironically. I am saying this unironically. We need to become consumers. Otherwise, geopolitical stage पे, global stage पे हमारी कोई औकात नहीं रहेगी. Okay. Now let us discuss the dimensions of inclusive growth. और इसको करके, okay, we can end the class. कल हम लोग challenges पे बात कर लेंगे. सो, सबसे पहले इकोनॉमिक इंक्लूसिविटी है, तो एक चीज आपको याद रखना है, डायमेंशंस का मतलब डजंट मीन सिर्फ इनकम ग्रोथ होता है। It's a very outdated concept that income generate करने से ग्रोथ आ जाती है। ओके, ग्रोथ जो है यूनिडायमेंशनल अगर आप देखोगे तो फिर भी लोग गरीब रह जाएंगे। Okay, the Taiwan's population did not protest. It was actually, you know, pro-China newspaper. Okay, so don't, uh, uh, see it like that. Okay, don't believe everything, uh, because you have to go one step ahead and see कि चाइना, वो चाइना जो, uh, जो बेसिकली जो ताइवान का जो न्यूज़पेपर है जिसमें ये निकल के आया था, actually that is, uh, pro China. Okay, तो obviously the Chinese are going to put pressure on us, लेकिन हमें रिलेंटलेस होके, ठीक है, दो चार गाली खानी पड़े कोई दिक्कत नहीं है, जाना है वहां पर, पैसे दबा के कमाने हैं और यहाँ भेजना है। ओके, यहाँ पर भी ग्रोथ करना है और एकदम बेशरम होने का टाइम है, because this is our 1975 China movement. China जो 1975 में जहां पर खड़ा था, आज हम वहां पर खड़े हैं। We need a Deng Xiaoping who will tell us hide your strength, bide your time. पता है आपको 1975 में चाइनीज वर्कर्स वर्ल्ड वाइड जाते थे काम करने। They used to go to, uh, Pacific islands और वहां पर जाके खेती करते थे, एग्रीकल्चरल लेबरर्स।
ठीक है, हमारा वो मूवमेंट है, चाइनीज को शर्म नहीं आई, चाइनीज जो थे बिना शर्म के काम करने गए, उन्होंने पैसा कमाया, अपनी कंट्री को बनाया, तो हमें किस बात की शर्म है ना, हमें किस बात की शर्म। तो डोंट गेट दिस कि वो क्या बोल रहा है, बुरा मान के घर बैठ जाते हैं। ओके, ताइवानीज हमें पसंद नहीं करते तो हम घर बैठ जाते हैं, नहीं, बस पसंद नहीं करते कोई बात नहीं, okay, it's up to them. हमें काम से मतलब है, पैसा कमाना, बाईस पच्चीस लाख रुपए का पैकेज कमाना है। ओके, प्लम्बर, प्लम्बर को इंडिया में बीस तीस हजार से ज्यादा नहीं मिलेगा, बट वही चीज ताइवान और इसराइल में करेगा तो ही can, uh, pull, pull his entire family out of poverty and into the middle class. Why not do this here, है ना? तो hide your strength, bide your time, this is our 1975 movement. Anyways, dimensions of inclusive growth में हमेशा इन, ये याद रखना, income growth is not equal to inclusive growth. एक इकोनॉमिक, लेकिन but it is part of inclusive growth. Income growth is necessary but not everything. So इसमें इंश्योर करना है हमें fair and equitable access to economic resources and opportunities for all individuals regardless of their socio economic background. ठीक है, इसमें जॉब क्रिएशन हमें देखना है। एक इंडिया में प्रॉब्लम है जॉबलेस ग्रोथ की। जॉबलेस ग्रोथ क्यों होता है? Because this is a question that has been asked in UPSC. Can you tell me what is the reason for jobless growth? तो जॉबलेस ग्रोथ इसलिए होता है because service sector and real estate sector led हमारा ग्रोथ होता है, हमारा मैन्युफैक्चरिंग लेड ग्रोथ नहीं होता है। मेजॉरिटी जॉब्स कहाँ से क्रिएट होते हैं? इंडस्ट्रियलाइजेशन और मैन्युफैक्चरिंग से। मेजॉरिटी लेबर जो है वो फोन की फैक्ट्री, स्टील की फैक्ट्री, इस टाइप की फैक्ट्रीज में अब्जॉर्ब होता है। वेर सर्विस सेक्टर का जो इंक्रीज होगा रेवेन्यू, तो the job creation can not be equal to that. The job creation can not be equal to that. Real estate sector में ब्लैक मनी जो है एक बहुत मेजर इशू है, उसके वजह से हमारा जो जीडीपी एस्टिमेशन है वो इन्फ्लेट हो जाता है, because we don't know what kind of money is flowing into it, and that is actually rerouted. किसी फ्लड विक्टिम का पैसा है जो आईएएस ऑफिसर ने खा लिया है, उससे वो नोएडा में दस फ्लैट खरीद रहा है। तो क्या ये अच्छा पैमाना है? Is it a good, uh, you know way of, uh, seeing inclusive growth? The answer is no. This is actually uninclusive growth. ठीक है, देन फाइनेंशियल इंक्लूजन, तो जन धन योजना सभी को पता होगा, जिससे क्रेडिट, ओके, इंडिया में बिफोर 2014 क्रेडिट बहुत ही ज्यादा रेस्ट्रिक्टेड था because of the PMJDY, that is Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana, which is linked to the Jan Dhan, Aadhaar and mobile trinity, जब से हुआ है, and then to the bankers, सरकार का ये डायरेक्टिव है कि किसी को मना नहीं करना है, and add to that Mudra loan, उसके वजह से गरीब से गरीब बंदे को लोन्स का एक्सेस मिला है। अब याद करो बिजनेस वाला जो मैंने पॉइंट बताया था, सोशल हार्मनी, Now the, uh, lower class entrepreneur has an equal chance of making it big. Pradhan Mantri Svanidhi Yojana, Pradhan Mantri street vendor Nidhi Yojana. What is Pradhan Mantri Svanidhi? जहां पर दस हजार तक का लोन स्ट्रीट वेंडर्स को दिया जाएगा, जिसके थ्रू वो कैपिटल परचेजेस कर पाएंगे, नए नए ओके आइटम्स अपने में जोड़ सकते हैं। Maybe they are, they are sugar cane juice makers, so what they can do, sugar cane juice बना रहे हैं तो नया मशीन खरीद लिया दस हजार रुपए का फ्रॉम दी प्रधानमंत्री स्वनिधि, उसका जो आउटपुट है वो डबल हो गया। अब वो दस ग्लास के जगह बीस ग्लास पर घंटे बेच रहा है। तो क्या इससे INCLUSIVE GROWTH होगा कि नहीं होगा? That sugar cane vendor has just now become middle class because of that. Okay, but यहां पर अगेन एक और प्रॉब्लम आ जाती है। That generally क्या होता है, दस हजार रुपए का लोन लेके गांजा दारू, ओके, अ, किसी बे-, बेकार चीज में आप, अ, कर रहे हो। So that is also one of the problem, but you know that is a problem which we have to tackle later on. That is a problem which we will have to tackle later on. अभी हमें क्रेडिट एक्सेस देना होगा, ये बिना सोच के कि लोग क्या कर रहे हैं इसका, क्या उससे दहेज दे रहे हैं ओके अपनी बेटी का, या उससे कैपिटल परचेज कर रहे हैं। इसको अभी सोचने का समय नहीं है हमारे पास। ओके, then social inclusivity में क्या आ जाता है? Access to health care, education, social security, all of these are important because मैंने आपको एक पॉइंट बताया था, याद करोगे, यूनिवर्सल एक्सेस क्यों इंपॉर्टेंट है health care, education, social security पे? Because majority of the Indian population is one major disease away, one major disease away from getting pushed into poverty. और इसके पीछे का रीजन एक और है कि majority of the major disease happen in the poor people. Why? Because poor ignores. मैंने आपको ये भी बताया था जब हम पॉवर्टी एस्टिमेशन की बात कर रहे थे, पॉवर्टी एंड हंगर की बात कर रहे थे, उसमें मैंने एक पॉइंट बताया था that the poor person अगर उसका कट हो जाता है तो वो जाके टेटनस का इंजेक्शन नहीं लगाता है, उसको ये खतरा रहता है कि मेरी दिहाड़ी खत्म हो जाएगी, आज के डेट में मैं कुछ कमा नहीं पाऊंगा अगर मैं जाके टेटनस का इंजेक्शन लगाऊंगा। As a result later on उसको सही में टेटनस हो जाता है। आप हैं, you are working in a environment, in a formal environment, in a socially secure environment, आपके पास everything you have got, okay, you have got health care. आपने एक कॉल लगाया, अपोलो से बंदा आके आपको शॉट लगा के चला गया, आपने आठ सौ नौ सौ रुपए उसको पे कर दिया, घर के you know माहौल में आप बैठ के आराम से आपको सब चीज हो गई। ये चीज वो गरीब नहीं कर सकता है। That's why we need social security, we need a universal health care, we need a educational, uh, you know, इस टाइप की चीज हमें चाहिए।
इस टाइप की चीज हमें चाहिए। And this is something which is, which should be not be done in silos. मतलब इसका यहाँ पर एक और चीज आपको ध्यान देनी है, एक एग्जांपल देता हूँ। अगर ठीक है आयुष्मान भारत योजना है, गरीब को आप सुविधा दे रहे हो आयुष्मान भारत से, लेकिन क्या गरीब यूज करेगा Ayushman Bharat? Unless and until he has some guarantee that okay Ayushman Bharat में यूज करने जा रहा हूँ तो मेरी दिहाड़ी नहीं रुकनी चाहिए, मेरा डेली वेजेस का क्या होगा। तो आयुष्मान भारत में एक कंपोनेंट हो सकता है जिससे अगर आप बहुत अति पिछड़े हैं, अति गरीब हैं, बहुत, यू आर वेरी पुअर, तो you get some kind of daily allowances also, 500 rupees या 1000 रुपीज, इस तरीके से आपको daily allowances the period you are hospitalised. तो ये जो दिमाग से आपके निकल जाए कि यार मैं अगर हॉस्पिटलाइज्ड हो गया तो काम कौन करेगा, मेरे बच्चों का पेट कौन पालेगा, ओके, ये कंसेप्ट फॉरेन कंट्रीज में है। अगर आप बहुत गरीब हैं तो you get a daily allowance, okay, daily allowance आपको मिलता है जिसके थ्रू आप अपना सस्टेनेंस कर सकते हैं। पीपल डोंट रियलाइज दिस। वो पता है क्या बोलते हैं, यार ये गरीब कितना माँगता है, इसको मैं फ्री हेल्थ केयर दे रहा हूँ, अब इसको मैं पैसा भी दूँ, but you are not in his shoes, you are not in that person shoe, because उसके पास लिटरली जीरो सेविंग्स है, लिटरली जीरो सेविंग्स है उसके, उसका उसने कमाया खाया, he earns he eats, okay, he doesn't have this gratuity fund और he doesn't has this PF account, he doesn't have this you know beautiful health care, uh, policy from a you know foreign company. ऐसा नहीं है उसके पास। He doesn't have 60 paid leaves और 30 पेड लीव्स। उसने कमाया खाया, नहीं कमाया नहीं खाया। He has to think like that. तो ये जो हेल्थ केयर है, एजुकेशन है, social security has to be linked with each other. Okay, it has to be linked with each other. Okay, universal health care, quality education for all, robust social security net. अगर if you are between jobs, so you can maintain your dignity. बहुत सारे लोग आज के डेट में गाली खा के काम कर रहे हैं। ओके, आप देखोगे it's disgusting the way people treat the poor. उनको क्या बोलते हैं, उनको क्या बोलते हैं कि you know अच्छे से काम कर नहीं तो निकाल दूँगा, and you know the person is doing work. ये चीज जो है फॉरेन कंट्रीज में कम होती है। आप वहाँ पर गाली गलौज नहीं कर सकते हो अपने एम्प्लॉय के साथ कि तू अगर ठीक है माँ बहन की गालियाँ दे दी, मारपीट कर लिया कि छोड़ के तो कहाँ जाएगा। ओके, वहाँ पर है आप जॉब छोड़ दो, you can go to the social security office और आप बोल सकते हो that I am in between jobs, मेरा जो प्रीवियस एम्प्लॉयर था he was abusive and now I am searching for a new job. तो उस समय के लिए the social security office is going to sanction some kind of remuneration for you, कुछ आपको पैसा दे देगा जिससे आप खाना पीना खरीद सकते हो। सो, इससे क्या है, आप डिग्निटी मेंटेन कर सकते हो।
इससे क्या है, डिग्निटी, बिकॉज यहाँ पर क्या है इंडिया में people go on power trips. अगर आपको ये सेंस दे दो, specially in the older generation I have seen, अगर उनको ये सेंस मिल जाता है कि आप उनके साथ नेगोशिएटिंग पावर आपकी कम है या आप उन पे डिपेंडेंट हैं, अगर ये दिमाग में आ जाएगा तो they are going to exploit you. And I have seen this unfortunately in my father's generation, not in my father but in my father's generation. Okay, and this is something which breaks your heart, because अगर उनको थोड़ा भी सेंस हो गया कि आप उन पे डिपेंडेंट हैं या आपके पास ऑप्शंस कम है, तुरंत गाली गलौज करना स्टार्ट कर देंगे, तुरंत गाली गलौज करना आपके साथ, आपको मारपीट करना। Okay, there have been cases, okay, where, okay, very senior officers, they have, you know, uh, slapped people, peons, because peons क्यों है, पियून्स क्या है, पियून्स के पास जॉब सिक्योरिटी नहीं है, and the peon is desperate कि सर मेरे को निकाल देंगे तो रो गा के वो काम कर रहा है। This doesn't happen, okay, this doesn't happen in the West. West में तुरंत अपनी डिग्निटी को बचाया, निकल गए आगे। And this is something that we need in this country. Okay, this is something that we need, require in this country. If we want, okay, social harmony, political stability, जहाँ पर गरीब जो है वो एस्पायर करे, एंग्री ना हो। So we need this thing. Okay. Then regional inclusivity is also very important. You know, we, you have this thing, why Bihar? Okay, why Biharis are not doing well for themselves? Why they are, you know, taking 900 rupees for every 1 rupee they are contributing? My dear friend, आप ये जो आपका, you know, if you are living in a privileged state, suppose you are from Gujarat or Maharashtra, which has coastal access, which has this, you know, uh, centuries of tradition of seafaring, which has centuries of tradition of entrepreneurial spirit. So it's very easy to pass comment कि यार ये बिहार और उड़ीसा वाले और झारखंड वाले, ठीक है, you know, हम पे लीच कर रहे हैं। But let me give you a counter argument. Russia में हो तो रशिया में Moscow region is the, Moscow जो डिस्ट्रिक्ट है, Moscow is the capital and it's a district also, it's the richest district in Russia. सबसे ज्यादा रशिया में इकोनॉमिक एक्टिविटी मॉस्को रीजन में होती है। तो क्या मॉस्को वाले गाली दे सर्बिया वा, साइबेरिया वालों को कि साइबेरिया वाले तो कुछ नहीं करते, नल्ले बैठे रहते हैं? बिकॉज मॉस्को रीजन जो है, मॉस्को रीजन जो है वो साइबेरिया को सपोर्ट करता है। उसी तरीके से टोक्यो और Kyoto region, it does the bulk, it does the bulk of economic activity. कुछ रीजन होगा ना। तो क्या टोक्यो और क्योटो वाले ये बोले कि होकाइडो वाले मेरे यहाँ से जाओ?
होकाइडो से कोई काम नहीं करेगा टोक्यो में। क्या मॉस्को वाले साइबेरिया वालों को पिटाई करें कि साइबेरिया वाले तुम, तुम यू नो नल्ले बैठे रहते हो, you are not doing anything. क्या, अ, कैलिफोर्निया वाले या टेक्सास वाले, ओके, कौन सी गरीब, गरीब स्टेट कौन सा है व्हाट, व्हाट अमेरिका में, let us से Mississippi, okay, Mississippi, Okay, Mississippi वालों को पिटाई करें, अलाबामा वालों की पिटाई करें कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो।
Sir California.
So regionalism, son of the soil movement जो है आज, आज के डेट में अगर आप देखोगे तो हर स्टेट में which is doing well, which has coastal access. See, one thing you have to understand, the landlocked state will always be at a disparity. It will always be, okay, it is go-, always going to be at a disparity to coastal states. कितना भी सिचुएशन खराब हो जाए, कोई भी कंपनी, मान लो केरला में सिविल वॉर छिड़ जाए या तमिलनाडु में सिविल वॉर छिड़ जाए या यू नो कर्नाटक में सिविल वॉर छिड़ जाए, the company is going to first invest in Karnataka despite Bihar में सिचुएशन बेटर है। उसके पीछे ज्योग्राफिकल नेसेसिटी है। At once, at one time, Bihar was the golden child of India, Magadh, Gupta Empire. Why? उस समय because river, river was important and Bihar has abundance of rivers. आज का जो मॉडर्न एज का जो डायनामिक है, it has changed. Now we are living in a globalized world, तो coastal access makes sense. Okay, अब यही चीज रीजनल इंक्लूसिविटी जो है, it is important. Okay, it is important that अगर रीजनल इंक्लूसिविटी नहीं होगा, so it can lead to political instability, it can lead to lack of social harmony, okay, it can lead to son of the soil movements, and it is absolutely atrocious, my friends. It is absolutely atrocious for national unity. Okay, तो क्या-क्या चीज करना होगा? You need to have a balanced regional development policy, जहां पर हर रीजन को आप इक्वली ट्रीट कर रहे हो, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट पे फोकस कर रहे हो। Digital inclusivity, I think DP was asking this. Yes, digital inclusivity is also important, and this is actually a class, you know, class divide का एक वन ऑफ द रीजंस है। ओके, ये भी एक प्रॉब्लम है आज के डेट में डिजिटल डिवाइड का। तो उसको भी आप ई गवर्नेंस और डिजिटल सर्विस के through, okay, and then digital literacy, you are teaching people how to use, okay, how to use these thing, नहीं बचा पाएगा दोस्त। It's a gone case, it's a bad debt, it's an non performing asset. ठीक है, anyways, so this is done. So tomorrow we are going to study, uh, challenges and we are going to study strategies to promote inclusive growth. Okay, और कुछ हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस भी कर लेंगे, कैसे आंसर लिखना है। Any doubts that you guys might have?